गुना में गरजे pm modi, कांग्रेस के विकास मॉडल में हर चीज थी लापता। प्रधानमंत्री narendra modi ने 3 जिलों गुना, अशोकनगर और शिवपुरी के भाजपा उम्मीदवारों के समर्थन में आम सभा को संबोधित किया। pm modi ने कहा कि जहां जहां कांग्रेस सरकार होती है, वहां वो हर योजना पर रोड़े अटकाती है। आज मध्य प्रदेश में एक तरफ डबल इंजन की सरकार है तो दूसरी तरफ कांग्रेस के डबल डेंजर लोग हैं। मोदी ने कहा, हमारी कोशिश है कि गरीब और मध्यम वर्ग की ज्यादा से ज्यादा बचत हो। मध्य प्रदेश में मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए उत्कृष्ट कार्य करने वाले अधिकारी कर्मचारी होंगे पुरस्कृत। बीएलओ, रिटर्निंग अधिकारी से लेकर जिला निर्वाचन अधिकारी का होगा सम्मान। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय द्वारा किया जा रहा नवाचार। विधानसभा चुनाव के लिए पूरे प्रदेश में नवंबर में मतदान होना है। मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए निर्वाचन आयोग द्वारा स्वीप गतिविधियों के तहत के कार्यक्रम आयोजित किया जा रहे हैं ताकि विधानसभा चुनाव में मतदान प्रतिशत को बढ़ाया जा सके। मुख्यमंत्री योगी ने कहा, भाजपा को जिताने पर समाधान भोपाल के साथ साथ लखनऊ से भी मिलेगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी भाजपा प्रत्याशी के समर्थन में सभा करने के लिए निवाड़ी पहुंच गए हैं। वे सभा को संबोधित करने के लिए मंच पर पहुंचे और उनका भाजपा कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। योगी ने कहा कि यदि सही मायने में विकास चाहिए तो डबल इंजन की सरकार जरूरी है। चाहे उत्तर प्रदेश हो या फिर मध्य प्रदेश, अभी तक डबल इंजन की सरकार है, यानी केंद्र मंद्र भी भाजपा की सरकार है और प्रदेश में भी। योगी ने कहा कि डबल इंजन की सरकार की बदौलत ही आज काशी विश्वनाथ में भव्य मंदिर बना। अयोध्या अब अयोध्या पूरी बन गई। उज्जैन में महाकाल लोक बन गया। साथ ही ओरछा में भी रामराजा लोक बनाया जा रहा है, इसलिए भाजपा को जिताएं। योगी ने 16 मिनट तक चुनावी सभा को संबोधित किया। कोई अन्य नहीं डाल सकता आपका वोट, धमकाने पर भी सजा का प्रावधान। जब कोई किसी वोटर के स्थान पर फर्जी वोट डाल जाए तो वोटर इसके खिलाफ शिकायत कर सकता है। कोई भी वोटर अपने अधिकार के लिए आवाज उठा सकता है। अधिवक्ता राहुल यादव ने बताए वोट को लेकर मतदाता के अधिकार। दूसरे का वोट डालने वाले व्यक्ति को जुर्माना और जेल दोनों भुगतना पड़ सकता है। ग्वालियर और चंबल अंचल की 22 सीटों को साधेंगे पीएम narendra modi. प्रधानमंत्री narendra modi मुरैना जिले में बुधवार को सभा संबोधित किया। मुरैना में प्रधानमंत्री की चुनावी सभा के पीछे दो मकसद हैं। पहला, मुरैना जिले की 6, श्योपुर की 2, ग्वालियर की 6 सीटों, भिंड में 5 सीटों के साथ दतिया जिले की 3 सीटों को प्रभावित करेंगे। विधानसभा चुनाव के लिए प्रधानमंत्री narendra modi मुरैना जिले में बुधवार को सभा के लिए संबोधित किया।
बवाल मचा तो सीएम नीतीश ने मांगी माफी, बोले मैं अपने बयान पर खुद शर्मिंदा हूं। राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष रेखा शर्मा ने कहा कि nitish kumar ने bihar विधानसभा में जिस तरह का बयान दिया है वह ग्रेड फिल्म का डायलॉग लग रहा था। bihar विधानसभा में मंगलवार को दिए विवादित बयान के बाद मुख्यमंत्री nitish kumar ने माफी मांग ली है। nitish kumar के आपत्तिजनक बयान के बाद जोरदार हंगामा शुरू हो गया था। विपक्षी दलों के साथ साथ महिला आयोग ने भी nitish kumar के बयान की निंदा की थी। इसके बाद nitish kumar ने आज विधानसभा में दिए विवादित बयान पर माफी मांग ली। उन्होंने कहा कि हमने महिला उत्थान के लिए इस बात को कहा था, लेकिन यदि हमारी बात से किसी को ठेस पहुंची है तो इसके लिए मैं माफी मांगता हूं। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ओंकारेश्वर पहुंचे, जहां उन्होंने भाजपा प्रत्याशी के समर्थन में सभा की। खंडवा जिले की चारों विधानसभा क्षेत्र में भाजपा ने प्रचार तेज कर दिया है। प्रधानमंत्री narendra modi की खंडवा में चुनावी सभा के बाद बड़े स्टार प्रचारकों की चुनावी सभाओं का सिलसिला शुरू हो गया है। बुधवार को असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने भाजपा प्रत्याशी के समर्थन में चुनावी सभा और रोड शो किया। मायावती का सवाल, कांग्रेस बताए कि आरक्षण के लिए उसने अब तक क्या किया। बसपा अध्यक्ष मायावती ने लोगों से कांग्रेस और भाजपा के हवाई प्रलोभन भरे घोषणा पत्रों के भ्रमजाल में बिल्कुल न फंसने की अपील की। दिसंबर में इंदौर से चलेगी पर्यटन ट्रेन, पुरी और अयोध्या की कराएगी यात्रा। 8 रात और 9 दिनों की इस यात्रा में पुरी, गंगासागर, कोलकाता, वैद्यनाथ, वाराणसी व अयोध्या के दर्शनीय स्थलों का भ्रमण कराया जाएगा। प्रियंका गांधी ने सांवेर में कहा, जब अन्याय होता है तो उसे हमें लड़ना है। शाम को इंदौर में रोड शो। 3 दिन में इंदौर का प्रियंका गांधी का यह दूसरा दौरा है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी बुधवार को इंदौर पहुंची। 3 दिन में इंदौर का उनका यह दूसरा दौरा है। कांग्रेस द्वारा जारी कार्यक्रम के अनुसार प्रियंका सुबह करीब 11:30 बजे इंदौर पहुंची। दोपहर को उन्होंने सांवेर जिले में जनसभा को संबोधित किया। यहां से खातेगांव के लिए हेलीकॉप्टर से रवाना होंगी। सीएम शिवराज ने जनसभा में प्रियंका गांधी से पूछा सवाल, लाडली बहनों को लेकर कही ये बात। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मंगलवार को भाजपा प्रत्याशियों के समर्थन में तेंदुखेड़ा, गोटेगांव, अमरवाड़ा, नरियावली, सिलवानी, सांची समेत कुल 8 विधानसभाओं में चुनावी जनसभाओं को संबोधित किया। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के मद्देनजर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के प्रदेश भर में चुनावी दौरों का सिलसिला जारी है।
मंगलवार को भी सीएम शिवराज ने 8 विधानसभाओं में जनता जनार्दन से संवाद किया और भाजपा के पक्ष में अपने मत का प्रयोग करने की अपील की। उन्होंने भाजपा प्रत्याशियों के समर्थन में तेंदुखेड़ा, गोटेगांव, अमरवाड़ा, नरियावली, सिलवानी और सांची में विशाल जनसभाओं को संबोधित किया। UP में ठेले खोमचे वालों के लिए खुशखबरी, आय बढ़ाने के लिए योगी सरकार ने उठाया बड़ा कदम। नगर विकास मंत्री AK Sharma ने बताया कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की मंशा के अनुरूप आम जनमानस को त्योहार से संबंधित उत्पादों को एक स्थान पर उपलब्ध कराने के साथ रेहड़ी पटरी, खोमचे और स्वयं सहायता समूह की अतिरिक्त आय बढ़ाने के लिए इस बार भी दीपावली मेले का आयोजन किया जा रहा है। एयरपोर्ट पर 41.83 लाख का सोना बरामद, शारजाह से 2 कैप्सूलों में छिपाए था 674.53 ग्राम सोना। शातिर ने इसे जेली में मिलाकर 2 कैप्सूलों में भरा और फिर शरीर में छिपा लिया था। bihar के माधेपुरा का तस्कर स्कैनर के सामने से गुजरा तो स्क्रीन पर ग्रे रंग के कैप्सूल नजर आए। चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट पर मंगलवार सुबह शारजाह की फ्लाइट से आए तस्कर से कस्टम की टीम ने 41.83 लाख रुपए का 674.53 ग्राम सोना बरामद किया। अयोध्या में कैबिनेट बैठक, रामराज्य के एहसास का संदेश देना चाह रही है योगी सरकार, हो सकते हैं बड़े फैसले भी। अयोध्या में श्रीराम जन्मभूमि पर बन रहे राम मंदिर में 22 जनवरी को होने वाले प्राण प्रतिष्ठा समारोह से पहले 9 नवंबर को रामनगरी में होने वाली कैबिनेट बैठक से रामराज का एहसास कराने की तैयारी है। मुख्यमंत्री कार्यालय ने सभी कैबिनेट मंत्रियों और राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार को प्रस्तावित बड़ी विकास परियोजनाओं और योजनाओं के प्रस्ताव कैबिनेट के लिए भेजने के निर्देश दिए हैं। विश्व कप के बीच इरफान के घर अफगान टीम की पार्टी, सुनील शेट्टी, अदनान सामी भी रहे मौजूद, जमकर हुई मस्ती। अफगानिस्तान की टीम ने वनडे विश्व कप 2023 में शानदार खेल दिखाया है। अफगानिस्तान सेमीफाइनल की रेस में बना हुआ है और अपना आखिरी मैच जीतकर सेमीफाइनल खेल सकता है। पराली पर घमासान, पंजाब के किसान नेता बोले हमें बदनाम किया जा रहा, दिल्ली में प्रदूषण की ये वजह बताई। सुखदेव सिंह कोकरीकला ने मंगलवार को कहा कि किसानों को बेवजह निशाना बनाया जा रहा है और दिल्ली में वायु प्रदूषण को लेकर बदनाम किया जा रहा है। उन्होंने सवाल उठाया कि यह कैसे संभव है कि पंजाब में पराली जलाने से धुआं केवल दिल्ली में वायु प्रदूषण कर रहा है। पंजाब के किसान नेताओं ने मंगलवार को कहा कि दिल्ली में वायु प्रदूषण के लिए उन्हें अनावश्यक रूप से बदनाम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय राजधानी में प्रदूषण के प्रमुख स्रोत उद्योग, वाहन और निर्माण क्षेत्र है, न कि पराली का जलना।
SSC exam calendar 2024 से 25, SSC ने जारी किया वार्षिक परीक्षा कैलेंडर, देखें कब कौन सी परीक्षा। SSC exam calendar 2024 से 25, SSC ने आगामी वर्ष 2024 से 25 में होने वाली परीक्षाओं का कैलेंडर जारी कर दिया है। परीक्षाओं में भाग लेने का मन बना रहे उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर पूरा कार्यक्रम देख सकते हैं। कर्मचारी चयन आयोग SSC ने वर्ष 2024-2025 के लिए परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया है। SSC की परीक्षाओं में शामिल होने वाले उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट ssc.nic.in पर जाकर परीक्षा कैलेंडर देख सकते हैं। बीवी से अश्लीलता की हदें पार, जेठ ने भी बाथरूम में खींचा, शौहर ने पंचायत में दिया तलाक। दहेज की मांग पूरी न होने पर शौहर ने अपनी बीवी को अश्लील वीडियो दिखाई और उसके साथ कुकर्म किया। जेठ ने भी महिला को बाथरूम में खींच लिया। इसके बाद शौहर ने पंचायत में बीवी को 3 तलाक दे दिया। मेरठ में लिसाड़ी गेट क्षेत्र से एक सनसनीखेज मामला सामने आया है। दहेज की मांग पूरी न होने पर एक युवक ने अश्लील वीडियो दिखाकर अपनी बीवी के साथ कुकर्म किया। पीड़िता के जेठ ने भी उसके साथ दुष्कर्म का प्रयास किया। पटाखों पर प्रतिबंध दिल्ली तक नहीं, यह हर राज्य के लिए, दिवाली से पहले सुप्रीम टिप्पणी। शीर्ष अदालत पटाखों पर प्रतिबंध लगाने की मांग वाली एक लंबित याचिका में दायर हस्तक्षेप आवेदन पर सुनवाई कर रही थी। इस आवेदन में राजस्थान सरकार को वायु और ध्वनि प्रदूषण की जांच के लिए कदम उठाने और दिवाली और शादियों के दौरान उदयपुर शहर में पटाखों पर प्रतिबंध लगाने का निर्देश देने की मांग की गई थी। बेरियम युक्त पटाखों पर प्रतिबंध को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर बड़ी टिप्पणी की है। शीर्ष कोर्ट ने मंगलवार को कहा कि बेरियम युक्त पटाखों पर प्रतिबंध लगाने का उसका आदेश हर राज्य पर लागू होता है। यह केवल दिल्ली NCR क्षेत्र तक ही सीमित नहीं है। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल की कार से हुआ भीषण एक्सीडेंट, 3 बच्चों की हालत गंभीर, एक टीचर की मौत। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल की कार हादसे का शिकार हो गई। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल की कार ने बाइक सवार को टक्कर मार दी। हादसे में एक व्यक्ति समेत 3 स्कूली बच्चे घायल हुए हैं। हादसा उस वक्त हुआ जब प्रहलाद पटेल छिंदवाड़ा से जनसंपर्क कार्यक्रम निपटाकर नरसिंहपुर लौट रहे थे। सिंगोड़ी बाईपास के पास निजी स्कूल से बच्चों को लेकर लौट रहे एक टीचर की बाइक को उनकी कार ने टक्कर मार दी। हादसे में बाइक चला रहे भूरा मोगाव निवासी निरंजन चंद्रवंशी बुरी तरह से जख्मी हो गए, जबकि उनके साथ बैठे 3 बच्चे भी घायल हो गए। तत्काल केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल ने अन्य स्थानीय लोगों की मदद से घायलों को जिला अस्पताल पहुंचाया।